Hello students, welcome to in my channel Smart Study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर वन करेंगे। बेटा कंफ्यूज हो रहे हैं आप, तो आपको बता देती हूँ कि आज से वर्कशीट आपको दो वर्कशीट करनी है। एक वर्कशीट आपको सिक्स टू एट्थ क्लास के लिए दी जाएगी, वो सिक्स टू एट्थ के सभी बच्चों को करनी है, और एक वर्कशीट क्लास वाइज दी जाएगी जो सिर्फ सेवन्थ क्लास या एट्थ क्लास के बच्चों को करनी है। तो ये आपकी वर्कशीट वन हो गई, जिसे आप सब बच्चों को सेवन्थ क्लास के बच्चों को आज करना है। ये वर्कशीट सेवन सितंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी की है। तो आज से बेटा आपको दो वर्कशीट डेली की करनी होगी, एक सब्जेक्ट वाइज होगी और एक कॉमन सिक्स टू एट सभी बच्चों के लिए होगी। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet poem the squirrel. Write the thing you see in this picture. हमें इस पिक्चर में जो भी दिख रहा है हमें वहाँ टिक करना है। आई सी अ रैबिट और स्क्वायरल, क्या है यहाँ पे? Squirrel. It has a nut और बनाना इट इज हैंड, ये क्या है बेटा? नट। ठीक है, आपको टिक करना है। नेक्स्ट देखिए क्या दिया गया है। Read the following poem aloud thrice and colour star after every read. आपको हर रीड के बाद में क्या करना है, इसका जो स्टार दिया है इसको कलर करना है। He wore a question mark for tail and overcoat of grey. He sat up straight to eat a nut. He like to tease and play. And if we run around his tree he went the other way. तो जैसे जैसे आप रीड करते जाते हैं आपको थ्राइस टाइम क्या करना है, इसको रीड करना है। जैसे जैसे रीड करते जाएंगे स्टार करते जाइएगा। और ये पोएम किसने लिखी है बेटा? मिल्ड्रेड ब्राउज एमस्ट्रॉन्ग ने। ये इसके राइटर हैं यहाँ पे। आइए अब हम इसके क्वेश्चन से करते हैं बेटा। After reading the poem answer the following question by choosing the right option. Who is he in this poem? Poem में किसके बारे में बात की गई है बेटा? स्क्वेरल के बारे में। Next question, the squirrel tails look like a, हमने अभी यहाँ पे देखा कि कैसे दिखती है वो, लाइक अ क्वेश्चन। ठीक है, mark. The next, next question देखिए, the squirrel sat up straight to eat a nut. क्या खाने के लिए वो स्ट्रेट हो जाती है? नट खाने के लिए। This poem is written by Mildred Browse Armstrong. ठीक है, आइए नेक्स्ट देखते हैं बेटा क्या दिया गया है। Pick out rhyming words. Rhyming words pick out करने हैं from the clouds and write them blank below. हमें राइमिंग वर्ड्स क्या होते हैं बेटा? जिनकी साउंड क्या होती है, सेम होती है, तो उन्हें पिक करना है और यहाँ पे लिखना है। जैसे कि एक एग्जाम्पल दिया गया है ग्रे वे, तो टेल का क्या हो जाएगा? नेल। टेल का क्या हो जाएगा? नेल। नेक्स्ट क्या है? नट। नट का क्या हो जाएगा? हट। नेक्स्ट है ट्री। ट्री का क्या हो जाएगा बेटा? फ्री। देखो साउंड सेम हो रही है ना बेटा। उसके बाद प्ले, प्ले का क्या हो जाएगा? मे।
तो बेटा आज की आपकी दोनों वर्कशीट आप कंप्लीट कीजिए। अगर आपको दूसरी वर्कशीट भी करनी है तो मेरे चैनल से आप दूसरी वर्कशीट भी ले सकते हैं। अपनी वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students.